दाल है, चावल है और फ्रेश एकदम खेत की मूली है और उसके साथ है ये बहुत ही बेहतरीन नज़ारा। तो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है जी आपका Swad official पे। मैं इस समय हूँ भलौन गांव में और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये लोग अपना जो दिनचर्या का काम है वो करते हैं, किस तरीके से जो खाना है वो तैयार करते हैं। और सुबह सुबह यहाँ पे जो खाना है वो रेडी हो जाता है और हम आपको दिखाने वाले हैं कुमाऊँ कुमाऊनी कुजीन किस तरीके से बनाई जाती है और क्या क्या उसके अंदर होता है। तो ये देखिए जी, सुबह सुबह यहाँ पे जो है वो घर का काम शुरू हो जाता है और आंटी जो है यहाँ पे सुबह सुबह चपाती बना लेती हैं पूरे घर के लिए। अभी चपाती बन रही है और उसके बाद क्या क्या बना रहे हैं जी आज आप?
अभी क्या बनाती हूँ? अभी रोटी बना रही हूँ, सब्जी बनाऊँ, चावल बनाऊंगी।
अच्छा, सब्जी में क्या बनाओगे आज?
भट्टू की सब्जी बनाएंगे और क्या बनाएंगे?
अच्छा, I can't even tell you how excited I am for this. और इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा है ना यहाँ पे बैठ के। आपका नाम क्या है ताई?
मेरा नाम देवकी।
देवकी, देवकी देवी। तो देखिए जी, गांव में जो खाना है आज भी वो लक्कड़ के चूल्हे पे ही बनाया जाता है। आपके घर में गैस नहीं है तो आप इसी तरीके से बनाते हैं खाना रोज़? कितने बजे शुरू करते हैं सुबह बनाना?
छः बजे से।
सुबह छः बजे से? वाह। और क्या क्या बनाते हैं आप?
कभी दाल बनाते हैं, कभी भट की सब्जी बनाते हैं, कभी कढ़ी बना लेते हैं, कढ़ी चावल।
अरे क्या बात है। तो भाई ऑफ कोर्स आप गांव में हैं तो यहाँ पे तो मिक्सी का सवाल ही नहीं होता। तो इसमें क्या क्या जाता है जी?
इसमें धनिया के पत्ते, लहसुन के पत्ते, लहसुन, जीरा,
अच्छा जी, तो ये आप दाल में डालते हैं?
हल्दी। हाँ, हल्दी मिर्च सब सामान मिक्स करके।
अच्छा, क्या बात। तो सारी सब्जियों के अंदर यही मसाला जाता है?
हाँ।
यहाँ पे जैसे दीदी ने बताया कि मिक्सी का इस्तेमाल नहीं करते हैं, ये रोज़ाना इसी तरीके से जितनी भी सब्जियाँ ये बनाते हैं उसका मसाला ये सिलवट्टे पे ही पीसते हैं। और इसका जो स्वाद है ना वो मैं आपको बता भी नहीं सकता क्योंकि वन ऑफ the best है। इसका जो स्वाद आएगा वो मिक्सी में पीस के कभी आ ही नहीं सकता। सही बोल रहा हूँ ना दीदी?
हाँ।
सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो मुझे यहाँ पे आके दिखी वो दिखी सेटिस्फैक्शन है इन लोगों के चेहरे पे। किसी चीज़ का कोई मलाल नहीं है, किसी चीज़ की कोई टेंशन नहीं है और किसी चीज़ की कोई भूख नहीं है कि ये भी हो वो भी हो ऐसे भी हो वैसे भी हो, जो कुछ भी है उससे बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं ये सारे लोग। तो कितने लोगों के लिए खाना बनाते हो आप?
सबके लिए बनाता हूँ।
सात लोग हैं आपके घर में। और आज कौन सी सब्ज़ी बना रहे हैं आप हमारे लिए?
आप भट्टू की सब्जी बनाएंगे।
अरे क्या बात है।
बहुत
हाँ, ना, ना। तो ये बन रही है जी यहाँ पे भट की दाल और भट की चौखरानी भी बोलते हैं इसको, चौखानी, भट की चौखरानी भी बोलते हैं इसको यहाँ पे। और इस दाल को दरअसल ना सीटी दी जाती है ना अलग से पकाया जाता है, बस तेल के अंदर इसको अच्छे से पहले साफ़ किया जाता है और उसके बाद इसको भुना जाता है।
मस्त बेसन डालो।
क्या बात है। तो भाई ये जो एक्सपीरियंस है ना, आपको सिर्फ और सिर्फ गांव में आके ही मिलता है, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि चीज़ें बहुत सारी कमर्शलाइज हो चुकी हैं अभी, और कमर्शलाइजेशन होने के बाद वो मज़ा नहीं रहा जो पहले आता था।
मर्च ज़्यादा बेटा बात है। सब नहीं जाए थे।
तो अब देखिए किस तरीके से चूल्हे के ऊपर ये जो है दाल आज भी बनाई जाती है यहाँ पे। तो दाल इन्होंने डाली, उसमें बेसन डाला, उसको पहले भुना और उसके बाद वो प्याज टमाटर का मसाला और उसके बाद जो सिलवट्टे पे मसाला पीसा था जिसमें धनिया था, हरी मिर्ची थी और साथ में गार्लिक था, यानी कि लहसुन के पत्ते थे, वो सब डाल के इसको अच्छे से पकाया गया। आहा, तो ये देखिए जी, ये हमारा जो लंच है वो तैयार हो चुका है यहाँ पे। और देखिए कितनी सिंपल आपको लग रही होगी ये डिश है, लेकिन I am telling you इतनी ज़्यादा फ्लेवरफुल ये होगी ना, बिकॉज़ एक तो उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इन्होंने डाली है, अदरक, लहसुन, गार्लिक, प्याज, टमाटर और उसके बाद बहुत सारे मसाले, और साथ में ताई का प्यार जो है आई थिंक वो इसको और भी ज़्यादा इन्हांस कर देगा।
रे। ओ जून।
तो ये है जी वो मील जो मेरे साथ तो आई थिंक फॉर एवर रहने वाली है। सिंपल लग रही होगी आपको दिखने में, लेकिन बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल, बहुत ज़्यादा प्यार से ताई ने बनाई है। दाल है, चावल है और फ्रेश एकदम खेत की मूली है, और उसके साथ है ये बहुत ही बेहतरीन नज़ारा।